हरे हरे। बड़ा पवित्र मास है कार्तिक मास, पवित्र दिवस है, पवित्र स्थान है, पवित्र पर्व है, पवित्र उत्सव है। कार्तिक मास भगवान श्री कृष्ण के अद्भुत अद्भुत लीलाओं के संबंध में है। दिवाली के दिन भगवान ने सारे जगत को प्रकाशित किया। भक्तेर जितत्व में केवल प्रेम भक्तों के द्वारा मैं जीता जा सकता हूँ। ब्रजवासी मुझे बांध के रख सकते हैं। खास करके उन भक्तों को उन्होंने कहा जो ऐश्वर्य ज्ञान में डूबे हुए भक्त है। द्वारका के मथुरा के भक्तों को कहा आपके द्वारा मैं बंधा नहीं जा सकता हूं, देवकी मुझे बांध नहीं सकती, केवल यशोदा बांध सकती है। ये कृष्ण का विशेषता है, ब्रजवासियों की विशेषता है। वैसे व्रज प्रेमी भक्तों का प्रेम का प्रकाश चित्तौड़ में हुआ मीराबाई के आगमन से। मीराबाई के जैसे चित्तौड़ प्रसिद्ध हुआ। केवल यही जगह की बात नहीं, हमारा संप्रदाय है भारत में। कोई भी भूमि लीजिए, कोई भी क्षेत्र लीजिए, कोई भी आप शहर लीजिए, कोई भी गांव लीजिए, उसका कीर्ति भगवान के संबंध में, भक्तों के संबंध में। बनारस बड़ा शहर है, क्यों? काशी विश्वनाथ की वजह से। मथुरा प्रसिद्ध है कृष्ण की वजह से। कोई राजनीति, कोई सामाजिक कारणों की वजह से कोई शहर का कीर्ति नहीं होता। वो कीर्ति होता भी है तो अस्थायी रहता है। बड़े बड़े राजा लोग आए गए, लेकिन शहर की कीर्ति जो है भगवत संबंध में रहता है। वास्तुशास्त्र में इसका वर्णन आता है। शहर का जब निर्माण होता है, वो निर्माण कैसे होना चाहिए? मंदिर को केंद्र में रख के शहर का निर्माण होना चाहिए। ऐसा नहीं कि शहर बना दिया कि बीच में कोने में कोई मंदिर बना दिया, ऐसा नहीं। मंदिर को केंद्र में रखते हुए शहर का डिजाइनिंग होता है। कहाँ कौन सा रोड होना चाहिए, कहाँ कौन रहेगा, कहाँ दुकानें होंगी, कहाँ मकान होंगे, कहाँ राजकार्य होगा, इन सब का निर्धारण मंदिर के को केंद्र में रख के किया जाता है। ये हमारे संप्रदाय, भारतीय संप्रदाय है। तो उस प्रकार किया जाए तो शहर का संबंध कोई महान भक्त से हो, भगवान के संबंध में हो, तो वो शहर वास्तविकता में शहर है, वो नगर वास्तविकता में नगर है, वो रहने लायक है। जिस जगह भक्तों के संबंध में जमीन नहीं है, वो शहर नहीं है, भगवान के संबंध में वो शहर नहीं है, तो वो शहर रहने लायक नहीं है, पशुओं के लिए है। तो चित्तौड़ वासियों के लिए बड़ा, बहुत बड़ा एक उपहार है, इस्कॉन का केंद्र खुला।
इस्कॉन का अगर इतिहास देखेंगे, कृष्ण से ही प्रारंभ होता है, लेकिन मुख्यतः इस्कॉन को प्रस्थापित करने वाले हैं या संकीर्तन आंदोलन को प्रचलित करने वाले हैं भगवान श्री कृष्ण का, स्वयं भगवान श्री कृष्ण का स्वरूप है, वो है चैतन्य महाप्रभु। आश्चर्य की बात है, स्वयं मीराबाई चैतन्य महाप्रभु के विषय में कहती है। चैतन्य महाप्रभु का दर्शन करते हुए उनके हृदय में ये कहती है, हे श्याम, कहाँ गया तुम्हारी बांसुरी, कहाँ गया तुम्हारे घुंघराले बाल? ऐसे बहुत बहुत सुंदर गीत है, गीत गाना आता नहीं मुझे, इसलिए गा नहीं पा रहा हूं। ये गीत जो है ये केंद्र में गुनगुनाना चाहिए, जो भी जितने भी शहरवासी उनको मालूम होना चाहिए कि मीराबाई ने चैतन्य महाप्रभु स्वयं मीराबाई को दर्शन दिए और ऐसी अपार प्रेम भक्ति जो है, जो चैतन्य महाप्रभु ने प्रचार किया, उसका अंश मीराबाई में प्रकट हुआ। ऐसा क्षेत्र में इस्कॉन का मंदिर का खुलना, चैतन्य महाप्रभु का आंदोलन इधर स्थापित होना, उसका एक विशेष है। और एक संगम क्या हुआ आज के दिन? आज गोपाष्टमी है। गोपाष्टमी का अर्थ क्या है? वो अष्टमी कार्तिक शुक्ल अष्टमी, जिस दिन भगवान श्री कृष्ण सम्मत हुए, हाँ, पशुपाल सम्मतो, भागवत में वर्णन आता है। आज के दिन किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण पौगंड अवस्था में पहुंचे। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, ततश्च पौगुंड वयः शुतौ व्रजे, ततश्च पौगंड शुतौ व्रजे बभूवतस्तौ पशुपाल सम्मतौ। पशुपाल सम्मतौ क्या शब्द है? शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण सारा जगत को पालने वाले अभी पशुओं को पालने के लिए योग्य बन गए। हाँ? उनको योग्यता दी। आज के दिन ऐसा दिन है जिस दिन भगवान योग्य बने, किसके लिए? पशुओं को पालने में। पशुपाल सम्मतो, गायों को चराने के लिए योग्य बने। अभी तक बछड़ों को चराते थे, बछड़े चरा रहे थे, ग्वाल बाल के साथ साथ में बछड़ों को चराने के लिए वृंदावन के बहुत गहराई में, वृंदावन के गहराई तक पहुंचने में उनको रुकावट था। बछड़ों को जंगल के अंदर लेके नहीं जा सकते, इसलिए नंदगांव के इर्द गिर्द ही लेके जाते थे। तो कृष्ण हट पकड़ लिया, बहुत सालों से हटता, दो साल से, जब कृष्ण एकदम बिल्कुल चलना सीखे उस समय से उनका हट पकड़ लिए थे। क्या हटता? मैं गायों को चराने लाऊं जाऊंगा, मैं गायों को चराने जाऊंगा। सब मान गए, लेकिन यशोदा मानती नहीं थी, क्योंकि ये नटखट है, ये कहीं भी जाएगा निश्चित रूप में कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगा। बच्चा मैं भेजूंगी नहीं, क्योंकि यमुना नदी है, पहाड़ है, पत्थर है, कंकड़ है, ये इसके बीच में मैं कृष्ण को भेजूंगी नहीं। यशोदा का वात्सल्य रोक के रखा था कृष्ण को। यानी कल के दिन की बात है, इतना हट पकड़ लिया कृष्ण, सभी लोगों ने यशोदा के पास जाके समझा दिया यशोदा को, ठीक है भेजेंगे। यशोदा मानने के लिए तैयार नहीं तब बलराम आए।
बलराम ने कहा यशोदा माई को, माँ मैं हूं ना, मैं देखभाल करूंगा। बलराम जी ऐसे कृष्ण के भाई हैं, दाऊ जी, वो क्या करते हैं, कृष्ण की सेवा करते हैं। पांचों के पांच रसों में कृष्ण की सेवा करते हैं। शांत, दास, साख्य, वात्सल्य और माधुर्य, ये पांच रसों में सेवा करते हैं। अभी वात्सल्य भाव में बलराम जी ने कहा, यशोदा माई आप चिंता मत करो, मैं हूं ना, कृष्ण को देखभाल करूंगा। तो यशोदा माई विचार करके कृष्ण को बुलाए, देखो ठीक है, कल से तुम जा सकते हो, गाय चराने जा सकते हो। कृष्ण बड़े खुश हो गए। यशोदा ने कहा देखो चुप सुनो, मैं तुमको इसलिए भेज रही हूं क्योंकि साथ में कौन है, बलराम है। बलराम के भरोसे भेज रही हूं, तुम्हारे ऊपर कोई भरोसा नहीं है, तुम्हारे ऊपर कोई भरोसा नहीं है। बलराम ने बोला कि तुमको देखभाल करेंगे, बलराम का एक भी कंप्लेंट आया ना उसी दिन तुम्हारा बंद। कृष्ण ने कहा ठीक है। अभी चिंता होने लगी यशोदा और नंद महाराज को, ये जाएगा कृष्ण, इधर भागेगा उधर भागेगा, व्रज में कंकड़ है, पत्थर है और कांटे भी हैं, कहीं कोमल चरण कमलों को कहीं स्पर्श ना कर दे, चोट ना पहुंचाए, जूता देंगे। जूता बनवा के कल जाना है कृष्ण और बलराम को जूता पहन के जाना है। व्रज का नाम व्रज है इसलिए क्योंकि भगवान श्री कृष्ण नंगे पैर चलते हैं। व्रजती यानी जो चलता है, कौन चल रहा है? साक्षात परब्रह्म भगवान श्री कृष्ण जिस स्थान में नंगे पैर चलते उस जगह को व्रज कहा गया। व्रज की परिभाषा वेदों में दी गई है, जहां साक्षात परब्रह्म चरती, हाँ, जहां चरते हैं, जहां चलते हैं, कैसे चलते हैं? नंगे पैर चलते हैं। अनेकों अनेकों भगवत तत्व प्रकट हुए, सभी लोगों ने जूता पहना, सभी लोगों ने चप्पल पहना, लेकिन भगवान श्री कृष्ण एक ही है जो चप्पल नहीं पहना। हाँ, व्रज में बिना चप्पल के घूमे। अभी चप्पल के लिए तैयारी बन गई, सब जूता, जूता तैयार हो गया। कृष्ण ने कहा हम नहीं पहनेंगे, हम पहनेंगे लेकिन जितने भी गाय है उन सारे गायों को भी पहनाओ, गायों को पहनाओ तो मैं भी चलू, मैं भी पहनूंगा। गायों को कैसे पहनाए भाई? नंद महाराज को 9 लाख गाय हैं, 9 लाख गाय अगर एक एक को जूता पहनाने जाएंगे कितने चाहिए, कितने लाख चाहिए? 36 लाख चाहिए। 36 लाख जूता वो भी एक रात में कौन बनाएगा? और गाय का जूता कभी देखा है क्या? गाय <laughs> अभी बाटा कंपनी वाले भी हैरान हो जाएंगे, इसके क्या जूता बनाएंगे। तो ये बात मालूम पड़ा गायों को। कृष्ण हट पकड़ के बैठा है, जब तक सारे गायों को जूता नहीं रहेगी तब तक मैं जूता नहीं पहनूंगा। गायों का वात्सल्य, गौ माता का जो वात्सल्य है कृष्ण के प्रति, हम सबके प्रति भी है, कृष्ण के प्रति कितना होगा देखो।
गाय हमको देख के दूध देती है, जो प्रेम करता है ना गाय से, उनको देती है। कृष्ण के प्रति कितना प्रेम होता होगा नंद महाराज की गायों को। तो क्या किया, अपने बाँध दिए होते, कुछ गायों को बाँध के रखते थे, उनको तोड़ दिया, कुछ गाय कूद गए, गौशाला पूरा खाली हो गया, पूरा व्रज में जाके, यानी आज अष्टमी है, Gopashtami है, यानी कल की रात की बात है, पूरा रात भर जितनी भी गाय थे व्रज में गए, जाके जितने पत्थर थे, कंकड़ थे, सबको तोड़ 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 के आज के दिन हमको वृंदावन में जो प्राप्त होता है व्रज रज करके, वो गायों का चरण धूली है, गायों का चरण धूली, एक गो प्रसाद है, गो रस है। वृंदावन का जो रज है ना, जिसको अपने सर पे धारण करके, अपने शरीर पे धारण करके कृष्ण अपने आप को धन्य मानते हैं, वो व्रज रज जो है उसको धारण करके, सर पे धारण करके ब्रह्मा, इंद्र, रुद्र, इतने महान महान देवताओं को भी दुर्लभ है, ऐसा व्रज रज जो है गायों का then है आज के दिन। इतना धूल बना दिया, व्रज का जो धूल है वो गायों का खुर से उत्पन्न हुआ आ, उनका प्रसाद है। इसलिए जब व्रज जाएँगे ना, जब बैठोगे हरिकथा सुनने के लिए बैठोगे, कथा समाप्त होने के बाद जब उठोगे, जैसे धूल लगता है तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा हाँ उसको झाड़ देते हैं ना, वो महा अपराध माना गया है। व्रज में जाके बैठोगे, कृष्ण कथा या कोई भी कार्य करके बैठ के उठ के अगर उस धूल को अगर झाड़ दिया, इसका मतलब क्या है, व्रज का जो धूल है जिसके अंदर कृष्ण कृपा है उसको आपने झाड़ दिया, जिसके लिए आप वृंदावन गए उसी को आपने झाड़ दिया। भगवान श्री कृष्ण वृंदावन में अपना कृपा जो है कहाँ छुपा के रखे? धूल में। चैतन्य महाप्रभु अपना कृपा कहाँ छुपा के रखे? नवद्वीप धाम में उनके नाम में छुपा के रखे। वही जगन्नाथ जी जो है अपनी कृपा कहाँ कहाँ छुपा के रखे? प्रसाद में। <laughs> व्रज में गया और व्रज धूल को आपने स्वीकार नहीं किया, व्रज गया नहीं। और मायापुर गए, नवद्वीप गए और नाम नहीं लिया, भगवान का नाम नहीं लिया तो क्या फायदा, कृपा प्राप्त नहीं हुआ। और जगन्नाथपुरी गए और जगन्नाथ का प्रसाद ग्रहण नहीं किया तो क्या दर्शन नहीं हुआ तो भी चलेगा, लेकिन प्रसाद तो ग्रहण करना चाहिए। हाँ? तो ये व्रज का धूल है। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण चलने के लिए, चरणों के लिए बहुत सुंदर एक अच्छा सा नरम चीज प्राप्त हो, इस वत्सल वात्सल्य भाव से उत्प्रोत होते हुए बच्चों ने, गायों ने इस प्रकार का कार्य किया। ये आज का दिन का विशेषता है। और आज के दिन भगवान ने चुना है। बहुत सोच रहे थे कब करे कब करे, ये उद्घाटन कब करे। कोई कह रहे थे हम करेंगे दिवाली के अगले दिन करेंगे, गोवर्धन पूजा के दिन करेंगे, नहीं कोई कहने अठारह तारीख को करेंगे, कोई बोले बीस तारीख को करेंगे। ऐसे चलते चलते भगवान ने चुना, अभी कुछ नहीं, मेरे जो महान भक्त है, मेरे प्रिय है, जिसकी वजह से मेरा नाम गोपाल पड़ा, जिसकी वजह से मेरा धाम गोलोक पड़ा, जिसकी वजह से मेरे भक्तों का नाम गोपी पड़ा, ऐसे गायों का जो तिथि है, विशेष तिथि है, उसी दिन उद्घाटन होगा चित्तौड़। ये भगवान का कोई भी कार्य जो है हमारा संकल्प से नहीं होता, हमारा बुद्धि के अनुसार हो, नहीं होता, हमारे योजना के अनुसार नहीं होता, हर चीज भगवान की योजना के अनुसार होता है। आज को जो कार्यक्रम का आयोजन, भले ही अनेकों अनेकों ने भाग लिया, लेकिन निश्चित रूप में भगवान का योजना से हुआ है। ये कृष्ण का प्लान है, कृष्ण का ये आज के दिन मीराबाई के क्षेत्र में गोपाष्टमी के दिन मैं प्रकट होऊँगा जगन्नाथ जी के रूप में, हरिनाम संकीर्तन होगा। व्रज का धूल भी है गोपाष्टमी के दिन, और महाप्रसाद भी है जगन्नाथ जी के रूप में, हरिनाम संकीर्तन है चैतन्य महाप्रभु। इन तीनों का समागम साक्षात स्वयं मीराबाई ने आज कराया, उनका संकल्प आज सिद्ध हो रहा है, ऐसा मुझे मान, मेरी मान्यता, ऐसी मेरी मान्यता। वो देख रही है मीराबाई कि मेरे क्षेत्र में जिस जगह मुझे जहर पिलाया गया था, भगवान ने मुझे आके रक्षा किया, मेरे नगरवासियों को रक्षा कौन करेगा? मेरे नगरवासियों को कौन रक्षा करेगा? ब्रजवासियों को गोवर्धन ने रक्षा किया। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, पूरा संसार को रक्षा करने वाला और एक गोवर्धन है जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ। गोवर्धन तो केवल ब्रजवासी को रक्षा, क्यों गोवर्धन तो केवल ब्रजवासी को रक्षा किया, अन्य लोगों का, अन्य लोगों को कौन रक्षा कर रहा है? वही गोवर्धन अवतरित हुआ हमारे संस्था के रूप में। उसको स्पर्श कर, जैसे भगवान श्री कृष्ण है गोवर्धन को स्पर्श करने मात्र से गोवर्धन विस्तार हो गया है, हाँ, उनका एक्सपैंड कर दिया, इतना आनंद में विभोर होके एक्सपैंड। उसी प्रकार जैसे जैसे भक्त आते हैं और इस संस्था को स्पर्श करते हैं, करने मात्र से संस्था और विस्तार होता है। हर एक व्यक्ति, जैसे प्रभु जी कह रहे थे कि हर एक व्यक्ति जैसे इस पृथ्वी पे जन्म लिया तो कहीं ना कहीं उनके पास कुछ ना कुछ क्षमता है, कुछ योगदान करने के लिए, कुछ करने के लिए, कृष्ण के लिए कुछ करने के लिए। हर व्यक्ति के पास कोई अयोग्य नहीं है कृष्ण की सेवा करने के लिए। अयोग्य हूँ करके मानना अपनी दीनता की बात है। हर एक व्यक्ति कुछ ना कुछ कर सकता है। वैसे तो प्रभुपाद जी के विषय में आपने सुना, उनके मन में भी आया तो मैं व्रज में बैठूँगा, नहीं, सबको सेवा में जोड़ना है, किसी ना किसी तरीके से सभी को सेवा में जोड़ना ही हमारा एकमात्र उद्देश्य है, और कोई उद्देश्य नहीं है।
चाहे वो बच्चा हो चाहे बुढ़ा हो, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, हर एक व्यक्ति को शरण भगवान देने के लिए इस विग्रह के रूप में प्रकट होते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि वैसे तो भगवान हर जगह है, हम मंदिर क्यों जाएँ, मेरे घर में भी है भगवान, हम मंदिर क्यों जाएँ, विग्रहों का आराधना क्यों करें, भगवान तो हर जगह है। उसके लिए एक बहुत हास्यात्मक, एक बहुत सुंदर उदाहरण दिया जाता है। गर्मी का मौसम में खूब गर्मी है, घर में कोई आता है, आके बोलता है बहुत गर्मी लग रहा है, फैन चलाओ। बोले क्यों? हवा चाहिए। हवा चाहिए? अरे हवा तो हर जगह है, तो फैन की क्या जरूरत है? हवा तो हर जगह है, फैन की क्या आवश्यकता है? नहीं नहीं हवा चाहिए, हवा चाहिए। हवा तो हर जगह है ना, फैन की क्या आवश्यकता है? इसलिए आवश्यकता है कि भले ही हवा हर जगह है लेकिन उसको अनुभव करना है तो फैन की आवश्यकता है। उसी प्रकार भगवान हर जगह होने पर भी भगवान का अनुभव करना है तो मंदिर की आवश्यकता है, श्री विग्रह की आवश्यकता है। शास्त्रों में कहा गया, खास करके चैतन्य चरितामृत कहा गया, हर एक जीव का स्वभाव है कृष्णेर नित्यदास, जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास। ये जीव का स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास, कृष्ण का सेवा करना। सेवा कब करेगा व्यक्ति? जब मौका हो तभी करेगा। कोई भी कार्य करने के लिए मौका होना चाहिए। भोजन ग्रहण करना है कि भोजन तैयार हो तभी तो ग्रहण कर सकते हैं। तो भगवान ने तो कह दिया जीवेर स्वरूप हो कृष्ण नित्यदास, लेकिन जीवों को मौका देने के लिए भगवान स्वयं प्रकट होते हैं कि श्री विग्रह के रूप में आज के दिन भगवान जगन्नाथ जी चित्तौड़ में अवतरित हुए। क्यों अवतरित हुए मालूम? हम सबको सेवा का मौका देने के लिए इंतजार कर रहे हैं, कौन आएगा मेरा सेवा करने के लिए। अपनी अपनी क्षमता के रूप में सेवा को स्वीकार कर रहे हैं। भले हम यो-, योग्य हैं, बद्ध जीव है, लेकिन फिर भी हमसे सेवा स्वीकार करने के लिए भगवान प्रकट होते हैं। शास्त्रों में कहा गया है भगवान के पाँच स्तर है, परा, व्यूहा, अंतर्यामी, पुरुषा, अर्चा। परा भगवान गोलोक वृंदावन धाम में है, उनको अगर सेवा करना, उनको ड्रेसिंग करना है तो आपको सच्चिदानंद कपड़ा चाहिए। उनको अगर दूध भी अर्पण करना है, सच्चिदानंद वाला दूध चाहिए। हमारे पास सच्चिदानंद शरीर भी नहीं है, ये सब कहाँ से लेके आएँगे? व्यूहा, व्यूहा के रूप में संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध, वासुदेव के रूप में भगवान, उनका भी सेवा करना है तो हमको भगवत धाम जाना होगा, उधर ही सेवा हो सकता है। पुरुषा, भगवान पुरुष के रूप में, पुरुषावतार के रूप में अनंत कोटि ब्रह्मांड को उत्पन्न कर रहे हैं और उनको भोग लगाना है, कम से कम आपके पास इतना तो थाली होना चाहिए जितना एक ब्रह्मांड जितना हो। <laughs> जगन्नाथ जी का सब बड़ा है, हाँ, बड़ा दंडा, बड़ा आखी, बड़ा थाली, बड़ा भोग, सब बड़ा है। हाँ, वैसे महाविष्णु का अगर अर्पण करना है कम से कम एक ब्रह्मांड जितना तो होना चाहिए, नहीं हो पाएगा। अंतर्यामी भगवान है, सब जगह निवास करने वाला भगवान है, उनको आपको दूध, दूध पिलाना है, कैसे पिलाओगे? हर जगह भगवान दूध पिलो, कैसे? उनको क्या आप स्प्रे गन में डाल के स्प्रे, हर जगह जो भगवान है दूध पिला सकते।
इसलिए हमको सेवा का मौका देने के लिए भगवान श्री कृष्ण प्रकट होते हैं। जगन्नाथ जी बड़ा औदार्य स्वरूप है उनका, अन्नगत प्राण है कलयुग में। सब लोग जो है कोई चीज पसंद करे ना करे, लेकिन खाना तो हर व्यक्ति पसंद करता है। हाँ, जैसे प्रभु जी ने कहा कि हमारा किचन मूवमेंट है। हाँ, मैंने ऐसी एक संस्था को स्थापना किया, विश्व भर की संस्था, जो, जो कहाँ से शुरू हुआ है? हाँ, एक रसोई घर से शुरू हुआ है। हम्म, तो प्रसाद, प्रसाद सेवित है प्रपल सकल प्रपंच जय। श्रील प्रभुपाद ने साक्षात इस बात को सिद्ध किया, जो प्रसाद ग्रहण करता है और सब वितरण करता है, सारा प्रपंच को जय कर सकता है। तो अभी जगन्नाथ जी हैं, खास करके विशेष रूप में आ, इधर उपस्थित हैं, प्रसाद के रूप में सारे जगत में, आ, आ, खास करके चित्तौड़ में सभी भक्तों को आशीर्वाद देने के लिए, सेवा का मौका देने के लिए उपस्थित है। मैं आप सब भक्तों से निवेदन करूंगा, हमारा, हमारे संस्था के दो तीन बच्चे इधर आए हैं, हाँ, दो तीन ब्रह्मचारी आए हैं। कौन कौन है हरिभक्ति प्रभु के साथ में? कौन है प्रभु जी? हाँ, मधुर मुरली प्रभु आए, और कौन आए? हाँ, रत्ना प्रभु आए, और कोई? ठीक है, मोहित प्रभु आए, तीन ब्रह्मचारी आए हैं। तीन ब्रह्मचारी करते हैं, बालक होता है, बच्चा होता है, है कि नहीं? और आप सब गृहस्थ होते हैं, बच्चों के माता पिता होते कि नहीं? इन बच्चों को आप वात्सल्य भाव से उनको देखभाल कीजिए। कभी कभी दोष वोष हो तो माफ कर दीजिए उनको, और कोई उत्साह के साथ ये बड़े आ, कार्य को सिद्ध करने के लिए आए, बड़ा कार्य को सिद्ध करने के लिए आए, जिस कार्य की इंतजार स्वयं मीराबाई कर रही है। एक किला बना या कोई तोड़ के चला गया, कोई आके देख के चले जाते हैं, लेकिन मेरा जो प्रेम भक्ति है उसको प्रचार करने वाला कोई दिव्य मंदिर हो, दिव्य केंद्र हो, उस उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए हमारे ये बहुत ही नादान बच्चे आए हैं। शास्त्र में पारंगत है, लेकिन वो ब्रह्मचारी हैं, उनका देखभाल करो, आ, एक परिवार के रूप में जुड़ो और भगवान श्री कृष्ण का इधर आप सेवा कीजिए, जगन्नाथ जी का। पता नहीं किसको भगवान चुनेंगे ये महत कार्य करने के लिए। Gopashtami के दिन गायों की प्रार्थना करते हुए, गोपियों से प्रार्थना करते हुए, भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करते हुए, श्रील प्रभुपाद से प्रार्थना करेंगे, सारे गुरुवर्ग से प्रार्थना करेंगे, मीराबाई से प्रार्थना करेंगे कि ये केंद्र का विस्तार होता रहे, जैसे गोवर्धन का विस्तार हुआ उसी प्रकार विस्तार हो, कृष्ण भक्ति की विस्तार हो और सारा जगत का कल्याण हो। हरे कृष्णा हरे।